अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यकीनन आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज बनेगी जी हमारे किचन में ज़बरदस्त किस्म की fruit chaat स्ट्रीट स्टाइल। तो मेरे चैनल पे अगर आप न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो यहाँ पे थ्री स्टेप्स सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि असल में fruit chaat की चटनी ही लजीज होनी चाहिए, ठीक है जी। यहाँ पे मैंने खजूरें धो के उनके टॉप जो है वो उतार ली हैं। उनको अच्छे से वॉश करने के बाद इनके मैंने जो बीज हैं, सीड्स हैं, गुठलियाँ हैं, उनको सेपरेट कर लिया है। अब मैं तीन गिलास पानी डाल के इसको स्लो फ्लेम पे रख दूँगी, ठीक है जी। अब तीस दूसरा स्टेप क्या है कि आपने आधा गिलास गर्म पानी लेना है, उसके बीच में आपने इमली सॉक करके रख देनी है दस मिनट की। उसके बाद आपने इसके भी बीज अलग कर देने हैं और पानी को खजूरों के पानी में ऐड कर देना है। ले जी, दो स्टेप हुए। अब तीसरे स्टेप की तरफ आते हैं। यहाँ पे भी आपने क्या करना है कि गर्म पानी लेना है, एप्रिकॉट को उसके बीच में डालना है, अच्छे से मसल मसल के धोना है, क्योंकि जितने अच्छे से आप इसको धोएंगी तो आपकी चटनी उतनी ही जायकेदार बनेगी। अदरवाइज़ आपके घर वाले कहेंगे कि ये क्या किया है, क्योंकि उनके दांतों में आएगी रेत और मट्टी और उससे आपकी chaat का जायका बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो आपने ख़राब नहीं करना, मेरी टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करना है और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। तो यहाँ पे हमने जी अब खुबानी को भी डेट्स के पानी में शामिल कर देना है। अब हम इसको आराम से ढक के हल्की आंच पे रख देंगे और आपने क्या करना है कि इसको पंद्रह पैंतालीस मिनट के लिए पकने देना है। अब पकने के बाद पैंतालीस मिनट के बाद ये सब चीज़ें गल चुकी हुई थी। अब आपने क्या करना है कि इनकी जो पील है, खजूरों का छिलका है, वो उतार लीजिएगा, अदरवाइज़ वो अच्छे से ब्लेंड नहीं होता और वो गले में लगता है। अच्छे से इसको ब्लेंड कर लेना है। आप जूसर में डाल के ब्लेंड कीजिए या हैंड ब्लेंडर है आपका, इलेक्ट्रिक हैंड ब्लेंडर है तो उससे कर लीजिए। अब आपने क्या करना है कि सॉस पैन में इस पल्प को शामिल कर देना है और जो जग में लगा हुआ पल्प होगा उसको ज़ाया नहीं करना। अल्लाह ताला बहुत ही मेहरबान हैं जो हमें इतनी नेमतें अता करते हैं, तो हमें रिज़्क को ज़ाया नहीं करना चाहिए। स्पाइसेस ऐड करते हैं जी साथ ही। यहाँ पे मैंने आधा चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच नमक और आधा कप अभी ऐड किया है चीनी और आधा कप मैंने बाद में ऐड किया था। साथ थोड़ी देर बाद मैंने फूड कलर ऐड कर दिया है, मैंने ज़रदा रंग और लाल रंग ऐड किया है। आप अपने मुताबिक भी कलर दे सकते हैं। अच्छे तरीके से पकने दें उसको। पकने के बाद आपने हाफ़ टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर लेना है और वो इसके बीच में शामिल कर देना है, उसका पेस्ट बना के, ठीक है। ग्रेजुअली सा आप स्टिर कीजिए, जितनी कंसिस्टेंसी आपने रखनी है आप उतना इसको रखिए और उसके बाद चूल्हा बंद कर दीजिए। ये हमारा मेन प्रोसीजर था fruit chaat का। अब हमने लिए हैं जी, यहाँ पे मैंने तकरीबन दर्जन bannana कट किए हैं और सिर्फ तीन apple मैंने लिए हैं, ठीक है जी। ज़्यादा apple fruit chaat में मत डाला करें क्योंकि उससे fruit chaat थोड़ी हार्ड हो जाती है, उतनी जूसी नहीं होती। लेकिन bannana जितना आप डालेंगे अनार डालेंगे तो आपकी जो chaat है वो बहुत ही जूसी जूसी बनेगी। माशाल्लाह जी, अल्लाह ताला की हर नेमत को देख के दिल करता है कहने को कि जी और तो अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुठलाएगा। तो यहाँ पे एक और नेमत अल्लाह ताला की मैंने ऐड की है, जिसमें है जी लेमन का जूस और chaat मसाला जो हमने शामिल कर दिया है। ठीक है जी, इसको अच्छे से मिक्स कीजिए। अब हमने इसमें और कुछ नहीं ऐड करना, जस्ट हमने इसकी अब लेयरिंग करनी है। fruit chaat ऐड कीजिए और उसके ऊपर उस जो मैंने खजूरों की, खुबानी की और इमली की चटनी बनाई है वो आप लगा दीजिए। बिल्कुल वैसे जैसे बिरयानी की तहें लगाते हैं। हम बाज़ार में जाते हैं, उसकी उनकी हमें chaat इतनी पसंद आती है, हमें घर की पसंद ही नहीं आती, लेकिन ये बना के देखिए आपको ज़रूर पसंद आएगी। अब टॉपिंग मैंने की है यहाँ पे chaat मसाले से, बादाम से, तिलों से और किशमिश से। किशमिश से और बादाम से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और तिल भी इसके जायके को और इसकी शक्ल को इन्हेंस कर देते हैं, इसकी ब्यूटी को इन्हेंस कर देते हैं। ठीक है जी, ये हमारी ज़बरदस्त किस्म की fruit chaat तैयार है। मेरे चैनल को अब तो सब्सक्राइब करना बनता है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और लाइक के बटन को भी प्रेस कर दीजिए और मेरी हर आने वाली video आप तक जल्दी पहुंचेगी अगर आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे। तो यहाँ पे मुझे इजाज़त दीजिए, दुआ में याद रखिएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।